हेलो एवरीवन, मैं हूं Aditi Shah and I welcome you all to Magnet Brains, जहां आपको मिलता है 100% education free from kindergarten to 12th class. तो आज हम करने वाले हैं class 12th accounts का chapter financial statements of a company के इलस्ट्रेशंस। ठीक है, हम लोगों ने कॉन्सेप्ट्स बहुत अच्छे से समझ लिए थे, छोटी मोटी कुछ और बातें हैं जो मैं क्वेश्चंस करते करते आपको बताऊंगी। ठीक है, तो जिसको आप चाहें तो कॉन्सेप्ट रजिस्टर में भी नोट कर सकते हैं। चलिए, तो सबसे पहले हम बढ़ रहे हैं इलस्ट्रेशन नंबर 1 पे। क्या बोल रहा है? Classify the liabilities, trade payables given below as non-current liabilities and current liabilities, giving reason for such classification. अच्छा, अब यहाँ पर एक जरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये इलस्ट्रेशन थोड़ा सा ध्यान से देखना, ठीक है। यहाँ पर आप एक नई बात सीखने वाले हो। क्या अभी तक आप क्या समझ रहे थे कि ट्रेड पेबल्स जो है तो हमें आंखें बंद करके दिमाग लगाना नहीं है, ट्रेड पेबल्स है सीधे उठाना है और हमें क्या कर देना है, करंट लाइबिलिटीज में लिख देना है, करंट लाइबिलिटीज के हेड के अंडर। ठीक है, लेकिन कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जिसका हमें ध्यान रखना होगा। वो क्या, यहाँ पर मैं आपको वो कंडीशंस लिखवा देती हूँ। ठीक है, पहली, ठीक है, यहाँ पर करंट लाइबिलिटीज में चीजें कब आएंगी, तो यहाँ पर हम लिखेंगे करंट लाइबिलिटीज में आने के लिए, ठीक है, पहला कंडीशन ये है कि जो पेमेंट है, ठीक है, जो उधारी ली है उसका पेमेंट एक साल के अंदर अंदर हो जाना चाहिए। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, payment should be within 1 year. ठीक है, तो पेमेंट जो है उस लाइबिलिटी का, या तो अगर आप एक साल के अंदर अंदर पेमेंट कर रहे हो तो फिर आपको दिमाग नहीं लगाना, उसको करंट लाइबिलिटी में कर देना। हाँ, एक साल से ज्यादा है तो हम सोचेंगे। देखो ध्यान से क्या बात है। तो दूसरी कंडीशन फिर आपको ये देखनी है कि ऑपरेटिंग साइकिल का पीरियड क्या है। अब ऑपरेटिंग साइकिल क्या होता है? ऑपरेटिंग साइकिल का एक बेसिक सा डेफिनेशन है कि असेट को अक्वायर करके उसको convert cash and cash equivalent में जब तक कन्वर्ट होने की जर्नी, उसको हम क्या बोलेंगे, ऑपरेटिंग साइकिल। तो हमने असेट अक्वायर किया और पूरी एक साइकिल चलेगी, घूमेगी और वो असेट जो है वो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो असेट का कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में कन्वर्ट होने तक का सफर, उसको हम क्या बोल रहे हैं, ऑपरेटिंग साइकिल। एग्जाम्पल देख लो, बड़ा सुन लो बहुत अच्छे सा। हम लोगों ने कॉफी बीन्स का एग्जाम्पल लिया था, आपको याद होगा। ठीक है, तो कॉफी बीन्स रॉ मटेरियल है। अब मैंने रॉ मटेरियल अक्वायर किया, फिर मैंने उसको क्या करा, अपने ग्राइंडर में डाला, वो घूम रहा है, ग्राइंड हो रही है कॉफ़ी बीन्स, ठीक है, उससे मेरी कॉफ़ी बन रही है, तो ये वर्क इन प्रोग्रेस हो गया। ठीक है, उसके बाद फिर फिनिश गुड्स रेडी हुए, हमने बॉटल पैक में एकदम कॉफ़ी बढ़िया रेडी कर दी अपनी। ठीक है, फिनिश गुड्स, अब इसको बेचना है। ठीक है, अब उसको बेच दिया और उससे हमें क्या आया, पैसा आया, कैश आया। तो रॉ मटेरियल खरीदा, रॉ मटेरियल आपने खरीदा, यहाँ पर देखो जरा, रॉ मटेरियल आपने खरीदा, raw material work in progress में रहा, फिर वो क्या बन गया, फिनिश गुड्स, फिर फिनिश गुड्स को आपने से, सेल किया, ठीक है, फिर आपको क्या मिल गया, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स, तो पैसा मिला आपको, ठीक है। तो ये रॉ मटेरियल से घूमकर कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में कन्वर्ट होने तक का सफर, इसी को क्या बोलते हैं, ऑपरेटिंग साइकिल। इतना समझ में आए? बिल्कुल सिंपल तरीका है आपको समझाने का, ठीक है, बहुत ही सिंपल तरीके में मैंने आपको समझा दिया। अब ऑपरेटिंग साइकिल समझ में आ गया। कई बार क्या होता है, जनरली अगर आपको ऑपरेटिंग साइकिल नहीं बताया गया है, ठीक है, तो generally if no information given, ठीक है, मैं शॉर्ट में लिख रही हूँ, operating cycle is equal to 12 months. तो जनरली जब कोई इंफॉर्मेशन नहीं दी होगी तो आप ऑपरेटिंग साइकिल को 12 महीने ही मान लोगे, जो आपका अकाउंटिंग पीरियड जितना होता है। But in case operating cycle, ठीक है, यहां पर हम लिख लेते हैं in case operating cycle is greater than 12 months, ठीक है, तो आपका जो भी लायबिलिटी है, ठीक है, पेमेंट पीरियड अगर ऑपरेटिंग साइकिल से कम है तो भी उसको आप करंट लायबिलिटी में दिखाओगे। समझ में आ रहा है? तो in case operating cycle is greater than 12 months and payment of liability is less than operating cycle. ये मैम आप क्या बोल रहे हो, हमें कुछ समझ नहीं आ रहा। देखो बड़ी सिंपल सी बात है, करंट लायबिलिटी में आपका कब चीजें आएंगी, सबसे पहली जब पेमेंट एक साल के अंदर हो रहा है, ठीक है, या और ठीक है, अगर एक साल के अंदर हो रहा है तो, तो दिमाग लगाने नहीं, ये तो हमें बेसिक पता ही था, ठीक है, एक साल के अंदर पेमेंट हो रहा है करंट लायबिलिटीज, एक साल के बाद पेमेंट हो रहा है नॉन करंट लायबिलिटी, ठीक है, छोटी उधारियां लंबी उधारियां, ऐसे याद किया था हमने। अब अगर ऑपरेटिंग साइकिल का फैक्टर आ जाता है क्वेश्चन में, ठीक है, जो भी हम इलस्ट्रेशन वन में देखने वाले हैं, तो अब जैसे ऑपरेटिंग साइकिल आपकी क्या बोली है, अगर नहीं दिया है तो 12 महीने ही मानेंगे, ठीक है, लेकिन अगर दिया है, सपोज क्या बोला कि 18 महीने आपकी क्या है ऑपरेटिंग साइकिल, ठीक है, और आप जो पेमेंट कर रहे हो वो कर रहे हो 14 मंथ्स में, जो पेमेंट कर रहे हो वो कर रहे हो 14 मंथ्स में, ठीक है। तो अगर आपकी ऑपरेटिंग साइकिल 18 महीने दे दी है और पेमेंट जो है आप 14 महीने में कर रहे हो, अब यहां पर ध्यान से देना, तब भी आप लायबिलिटी को क्या मानोगे, करंट लायबिलिटी मानोगे। बस यही बात आपको बतानी थी, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था जो आपको सिखाना था, ठीक है। क्यों ऐसा कर रहे हैं हम, यहाँ पर ध्यान से देखो। अब भले ही 12 महीने, 12 महीने से ज्यादा लग रहा है पेमेंट करने में, 14 महीने लग रहे हैं, लेकिन ऑपरेटिंग साइकिल से तो कम है ना। जो आपकी ओवरऑल ऑपरेटिंग साइकिल है आपकी बिजनेस की, आपका जो वर्किंग है, फंक्शनिंग है, तो ऑपरेटिंग साइकिल से तो कम टाइम लग रहा है पेमेंट करने में, इसीलिए उसको क्या बोल दिया गया है, करंट लायबिलिटी की तरह ट्रीट करना है, ऐसा आपके शेड्यूल 3 में बोला गया है। तो ऑपरेटिंग साइकिल को लेके ये आपको एक लॉजिक दिया गया है जिसको आपको ध्यान में रखना है। क्लियर हो गई कहानी? बहुत सिंपल है, दिमाग लगाना नहीं। अगर एक कुछ नहीं दिया है तो भाई एक साल के अंदर अंदर पेमेंट हो रहा है तो करंट लायबिलिटी, वरना नॉन करंट लायबिलिटी। अगर ऑपरेटिंग साइकिल दिया है तो बस ये ध्यान रख लेना कि क्या जो मैं पेमेंट कर रही हूँ वो ऑपरेटिंग साइकिल के पहले, ठीक है, ऑपरेटिंग साइकिल से कम समय में कर रही हूँ, अगर हाँ तो करंट लायबिलिटी, वरना अगर ऑपरेटिंग साइकिल से ज़्यादा समय में पेमेंट हो रहा है तो फिर उसको क्या बोलेंगे हम, नॉन करंट लायबिलिटी। आ रहा है समझ में? तो ये दो कंडीशंस हैं, बस ये इनको ध्यान रख लेना, दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जो आपको नोट करने हैं। इसको एक बार अपने कॉन्सेप्ट रजिस्टर में और अपडेट कर लो। ये मैं आपको क्वेश्चन के साथ ये पॉइंट बताना चाहती थी, इसलिए मैंने आपको कॉन्सेप्ट्स में नहीं बताया है। समझ में आ रहा है? तो चलो इलस्ट्रेशन 1 देख लेते हैं। ट्रेड पेबल्स, अब देखो ध्यान से, ट्रेड पेबल्स आप जनरली क्या बोलते हो, अरे वो तो हमारा क्या होता है, करंट लायबिलिटी में आता है। लेकिन यहाँ पर केस क्यों बदल गया, क्योंकि यहाँ पे आपको ऑपरेटिंग साइकिल दे दिया गया है। तो generally trade payables current liability में ही आएगा, लेकिन अगर ऑपरेटिंग साइकिल दिया है तो फिर आपको देखना पड़ेगा कि आप जो पेमेंट एक्सपेक्ट कर रहे हो, कब पेमेंट करने वाले हो, कब वो उधारी चुकाने वाले हो, उसका क्या टाइम पीरियड है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर तो हमें दिमाग लगाना ही नहीं है। एक्सपेक्टेड पीरियड ऑफ पेमेंट 8 महीने, तो ये करंट लायबिलिटी होगा, 12 महीने ये भी करंट लायबिलिटी होगा, ठीक है। तो इसमें तो हमें दिमाग लगाना नहीं है, फर्स्ट कंडीशन हो गई। अब यहां पर देखो जरा 15 महीने, ठीक है, तो 15 महीने लग रहे हैं यहां पर एक्सपेक्टेड पीरियड ऑफ पेमेंट, ठीक है। तो यहां पर अब आपको जाना पड़ेगा कि अच्छा ये 15 महीने लग रहे हैं, बट ये क्या ऑपरेटिंग साइकिल से कम है, लेकिन ऑपरेटिंग साइकिल तो हमारी सिर्फ 10 महीने की थी, ठीक है, हमने तो ज्यादा टाइम ले लिया, 15 महीने ले लिया, ठीक है, तो मतलब ये आपकी क्या हो जाएगी, नॉन करंट लायबिलिटी, ठीक है। अब यहाँ पे, यहाँ पर देखना सेकंड वाले पॉइंट में, यहाँ पर आपका ऑपरेटिंग साइकिल 10 महीने का है, लेकिन आपको पेमेंट करने में 12 महीने लग रहा है, ठीक है। तो आपको ऑपरेटिंग साइकिल को बेंचमार्क नहीं बनाना है, आपको 12 महीने को बेंचमार्क बनाना है। भले ही ऑपरेटिंग साइकिल कम हो, सपोज 6 महीने की ही हो, लेकिन आपको अगर 10 महीने लग रहे हैं, आपको 12 महीने लग रहे हैं पेमेंट करने में, तब भी वो करंट लायबिलिटी होगा, क्योंकि सबसे पहली कंडीशन तो यही है ना, payment should be within 1 year, ठीक है। अगर एक्सीड हो रहा है, अगर एक साल से ज्यादा एक्सीड हो रहा है, ठीक है, तो आपको ये दिमाग लगाना है कि भाई ऑपरेटिंग साइकिल से कम है कि नहीं।
ठीक है, इतना समझ में आया? चलो अब इसी तरह से यहाँ देखो, ये फिर 15 महीने, ओहो एक साल से एक्सीड हो गया, तो अब चेक कर लो ऑपरेटिंग साइकिल से कम है क्या? यस, देखो ऑपरेटिंग साइकिल थी 18 महीने और आपकी पेमेंट हो रही है 15 महीने में ही, तो डेफिनेटली ये क्या हो जाएगी, करंट लायबिलिटी। समझ में आया ये वाला पॉइंट? ठीक है, अब इसी तरह से देखो अगेन ऑपरेट, अगेन आपका 24 महीना आ रहा है पेमेंट पीरियड, ठीक है, तो इसको नॉन करंट लायबिलिटी डिक्लेयर करने से पहले ये देखो कि क्या ऑपरेटिंग साइकिल आपकी इससे कम है या ज़्यादा है। तो ऑपरेटिंग साइकिल आपकी 18 महीने ही है और आप पेमेंट करने में ज़्यादा टाइम लगा रहे हो, तो डेफिनेटली ये क्या हो जाएगी, नॉन करंट लायबिलिटी। तो समझ में आया, लॉजिक समझ में आया? जब तक एक साल है 12 महीने, तब तक दिमाग लगाना ही नहीं है, करंट लायबिलिटी में ही डालना है। ठीक है, अब ऑपरेटिंग साइकिल चाहे कुछ भी हो, हमें उससे मतलब नहीं है। जैसे ही 12 महीने से payment, expected payment period exceed हुआ, तब ये दिमाग लगाएंगे कि अगर ऑपरेटिंग साइकिल आपकी उससे ज़्यादा है या कम है, उसके हिसाब से डिसाइड करेंगे। अगर ऑपरेटिंग साइकिल से पहले पे कर रहे हैं, एक्सपेक्टेड पेमेंट है, तो करंट लायबिलिटी में ले लेंगे। अगर ऑपरेटिंग साइकिल के बाद पेमेंट कर रहे हैं तो नॉन करंट लायबिलिटी। बस इतना सा पॉइंट था ये जो आपको सीखना था यहाँ पर। ठीक है, चलो अब इसके आंसर्स देख लेते हैं। सबसे पहला ट्रेड पेबल्स, ठीक है, operating cycle 10 month, expected period of payment 8 महीने, तो इसमें तो कुछ क्वेश्चन वाली बात ही नहीं है। Expected payment period is less than the period of operating cycle and is within 12 months, तो 12 महीने के अंदर है from the date of balance sheet, तो इसलिए इसको हम क्या बोलेंगे, करंट लायबिलिटी। सेकंड, हमने सेकंड भी करंट लायबिलिटी लिखी है, ठीक है, तो यहाँ पर सेकंड में एक्सपेक्टेड पेमेंट पीरियड 12 महीने है, which is equal to a period of 12 months from the date of balance sheet, although it is more than the period of operating cycle. फर्क नहीं पड़ता, ऑपरेटिंग साइकिल से ज़्यादा है लेकिन 12 महीने तक के अंदर अंदर है ना, हाँ उसके अंदर अंदर है तो करंट लायबिलिटीज ही होगा। ठीक है, चलो थर्ड, थर्ड हमने क्या डिक्लेयर किया, नॉन करंट लायबिलिटीज। यस, क्योंकि एक्सपेक्टेड पेमेंट पीरियड 15 महीने हो रहा है और ऑपरेटिंग साइकिल तो हमारी 10 महीने की थी, उससे ज़्यादा एक्सीड हो गया। ठीक है, तो 12 महीने वाला तो एक्सीड कर ही दिया, ऑपरेटिंग साइकिल वाला भी एक्सीड कर दिया, इसीलिए इसको हमने क्या डिक्लेयर कर दिया, नॉन करंट लायबिलिटी। तो expected payment period is more than the period of operating cycle and after 12 months from the date of balance sheet, इसलिए इसको हमने क्या बोल दिया, नॉन करंट लायबिलिटीज। ठीक है, next trade payables, trade payables देखो, अब यहाँ पर आपका कितना था, ये वाला हो गया आपका, है ना। इसके बाद यहाँ पर 15 महीने है आपका expected period of payment trade payables का, और ऑपरेटिंग साइकिल आपकी कितनी है, 18 महीने। तो इस केस में क्या हो जाएगा, आपका भले ही 12 महीने एक्सीड हो रहा है लेकिन ऑपरेटिंग साइकिल से तो कम है ना, इसलिए करंट लायबिलिटीज में आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे करंट लायबिलिटीज आंसर हो जाएगा, expected payment period is less than the period of operating cycle although it is payable after 12 months from the date of balance sheet, but operating cycle से पहले क्योंकि पेमेंट आपका एक्सपेक्टेड है इसलिए इसको करंट लायबिलिटीज में डाला जाएगा।
एंड लास्ट आपका हो जाएगा कितना, नॉन करंट लाइबिलिटीज। क्यों? क्योंकि 24 महीने आप पेमेंट करने वाले हो और वो ऑपरेटिंग साइकिल से एक्सीड हो रहा है। 12 महीने तो एक्सीड कर ही रहा है, ऑपरेटिंग साइकिल को भी एक्सीड कर रहा है। तो expected payment period is more than the period of operating cycle and after 12 months from the date of balance sheet. तो ये आपका क्या हो जाएगा, नॉन करंट लाइबिलिटीज। ठीक है, तो वैसे वो 1 ईयर वाला रूल तो आपका यूनिवर्सली एप्लीकेबल है, हाँ, लेकिन अगर ऑपरेटिंग साइकिल का आपको एक ट्विस्ट वो डाल देते हैं तो आपको फिर बस ये सेकेंड कंडीशन का ध्यान रखना है कि अगर 12 महीने से एक्सीड हो रहा है तब भी उसको नॉन करंट लाइबिलिटी, तब भी उसको करंट लाइबिलिटी हम बोल सकते हैं, अगर ओनली एंड ओनली अगर वो ऑपरेटिंग साइकिल से पहले एक्सपेक्टेड पेमेंट है तो। ठीक है, समझ में आ गया इतना? तो ये था आपका इलस्ट्रेशन 1। एक बार इसको जल्दी से देख लो, ये दो पॉइंट्स नोट कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सोल्यूशन देख लो। चलो अब आगे बढ़ते हैं इलस्ट्रेशन 2 पे। State the major heads under equity and liability parts of company's balance sheet as per schedule 3। अब शेड्यूल 3 के अंडर जो हमने बैलेंस शीट डिस्कस की थी उसमें क्या बोला गया है कि हमें इक्विटी एंड लायबिलिटी वाला जो पार्ट था, ठीक है, उसमें आपके मेजर हेड्स, मेजर हेड्स मतलब वही जो मैंने आपको मेन हेड्स बोले थे, तो आपके मेन हेड्स कौन कौन से थे याद करो, जो मैंने पर्पल कलर से लिखे थे। शेयर होल्डर्स फंड था पहला, याद आ रहा है कुछ? फिर share application money pending for allotment दूसरा हेड था। तीसरा क्या था? नॉन करंट लाइबिलिटीज। फिर क्या था? करंट लाइबिलिटीज। तो ये चार हेड्स थे आपके इक्विटी एंड लाइबिलिटीज के, चार मेजर हेड्स या मेन हेड्स। देखो यही है। तो major heads on equity and liabilities part are share holders funds, share application money pending allotment, non current liabilities and current liabilities. तो ये चारों आपको पर्पल, मैंने इसलिए डिफरेंट कलर से लिखा था ताकि आपको ये याद रहे। ठीक है, तो मेजर हेड्स क्लियर हो गए। इलस्ट्रेशन 2, अब इलस्ट्रेशन 3 पे आते हैं। Name the sub heads under the head share holders fund. तो याद है मैंने एस एच एफ लिखा था, शेयर होल्डर फंड में क्या क्या चीजें आती है। सबसे पहले, ठीक है, सब हेड्स मतलब जो मेन हेड के अंडर आ रहे हैं, ठीक है, तो तीन चीजें आती थी, याद आ रहा है। पहला था शेयर कैपिटल, ठीक है, याद आया। दूसरा था रिजर्व्स एंड सरप्लस, तीसरा था money received against share warrants. तो जिनको शेयर सर्टिफिकेट नहीं इशू किया, शेयर वारंट इशू किया है, ठीक है, उसके अगेंस्ट जो पैसा मिला उसको हम डेफिनेट अलग शेयर कैपिटल में मर्ज करके नहीं दिखाते, उसको सेपरेटली एक अलग हेड में दिखाते हैं। ठीक है, होता it is as good as share capital only, but हम ड्यू टू प्रेजेंटेशन पर्पस हम अलग अलग दिखाते हैं। तो देखो यही है, share capital, reserves and surplus and money received against share warrants. ये हो गए आपके किसके, शेयर होल्डर्स फंड्स का क्लासिफिकेशन।
जो पहला आपका मेन हेड था या मेजर हेड था। चलिए देन इलस्ट्रेशन 4 बोल रहा है name the sub heads under the head non current liabilities. तो नॉन करंट लाइबिलिटीज मतलब जनरल रूल क्या था कि भाई ऐसी लाइबिलिटीज, ऐसी उधारियाँ जो लंबी अवधि की हैं, मतलब जिनको हमें एक साल के बाद तक उधारी देते रहना है, देते रहना है, पे ऑफ करते रहना है। आ रहा है समझ में? तो इसमें क्या क्या आता है? सबसे पहला तो क्या आता था, लॉन्ग टर्म बोरोइंग, ठीक है। फिर क्या था, डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी, ठीक है। तो L long term borrowing, D deferred tax liability, ठीक है। फिर उसके बाद ओ से अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज, ठीक है। तो long term borrowings, deferred tax liability, other long term liabilities and last में क्या था आपका, लॉन्ग टर्म प्रोविजंस। तो इसको इस तरह से याद कर लो, हम लिखते हैं ना एल ओ एल, चैट्स जब करते हैं तो एल ओ एल, तो एल ओ एल की जगह एल डी ओ एल ऐसे याद कर लो, ठीक है। तो नॉन करेंट लाइबिलिटीज में क्या क्या आ जाएगा, एल डी ओ एल। समझ में आ गया? देखो यहाँ पे answer, long term borrowings, deferred tax liabilities, other long term liabilities and long term provisions. याद हो गया एल डी ओ एल। क्लियर हो गया इलस्ट्रेशन 4। चलो अब आ जाते हैं इलस्ट्रेशन 5 पे। अब यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, name the sub heads under the head current liabilities, ठीक है। तो नॉन करंट लाइबिलिटीज का जस्ट मैंने आपको बताया था उल्टा लिखना है आपको करंट लाइबिलिटीज में। तो आपने जो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स है उसको आप क्या लिखोगे, शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स, ठीक है। डिफर्ड टैक्स लाइबिलिटीज की जगह आपका क्या आ गया था, ट्रेड पेबल्स। आया समझ में, याद आ रहा है? अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज की जगह क्या आ गया था, current liabilities, other current liabilities आ गया था। एंड लॉन्ग टर्म प्रोविजंस की जगह आ जाएगा शॉर्ट टर्म प्रोविजंस, ठीक है। तो देखो यही आंसर है, short term borrowings, trade payables, other current liabilities and short term provisions. तो इसका कोड क्या हो जाएगा, एस टी ओ एस। तो नॉन करंट लाइबिलिटीज का है एल डी ओ एल, ठीक है, और करंट लाइबिलिटीज का हो जाएगा एस टी ओ एस। क्लियर हो गया? तो यहाँ तक समझ में आया? चलिए इसके बाद नेक्स्ट इलस्ट्रेशन 6 पे आगे बढ़ते हैं। Name any 5 items that are shown under reserves and surplus as per schedule 3। तो हमने कॉन्सेप्ट्स में बहुत सारे रिजर्व एंड सरप्लस के नाम सीखे थे, ठीक है। बहुत सारे आप कुछ भी लिख सकते हो, कोई 5 आपको लिखना है। कैपिटल रिजर्व हो गया, रिवैल्यूएशन रिजर्व हो गया, जनरल रिजर्व हो गया, डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व हो गया, कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व हो गया, या surplus in the statement of profit and loss account that is profit after tax हो गया। ये सब आप चीज़ें लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाते हैं capital reserve, capital redemption reserve, security premium reserve, debenture redemption reserve and revaluation reserve. ये 5 आपके आ जाएँगे आइटम्स किसमें, रिजर्व एंड सरप्लस के हेड में। क्लियर हो गया इलस्ट्रेशन 6।
Illustration 7, name any 4 items that are shown under long term borrowings as per schedule 3। तो लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में मैंने आपको बताया था डिबेंचर्स, बॉन्ड्स, ठीक है, लॉन्ग टर्म लोन्स आपने जो बैंक से या किसी पार्टी से लिए हुए हैं, ये सब चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है। तो डिबेंचर या बॉन्ड्स, टर्म लोन जो आपने बैंक से लिया है, ठीक है, या public deposits, long term loans and advances, ये सब आपके कहाँ आ जाएंगे, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में। क्लियर हो गया? मतलब नॉन करेंट लाइबिलिटीज़ में जो सबसे पहला आपका सब हेड है लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, उसके अंडर आपका ये आ जाएगा, ठीक है। चलो illustration 8, name any 5 items that are shown under other current liabilities as per schedule 3। अब अदर करंट लाइबिलिटीज याद है मैंने बोला जिसकी कोई, जिसका कोई नहीं, करंट लाइबिलिटीज में जो किसी और हेड में फॉल नहीं हो रहा उसको अदर करंट लाइबिलिटीज में उठा के रख देंगे। समझ में आ रहा है? तो अदर करंट लाइबिलिटीज में क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी? देखो सबसे पहले तो ये याद करो करंट लाइबिलिटीज में क्या क्या आता था, सब हेड्स क्या क्या थे। शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स, तो जो शॉर्ट टर्म लोन आपने लिए वो हो गया। ट्रेड पेबल्स हो गया जिसमें क्रेडिटर्स और बिल्स पेबल आ जाता था। थर्ड था आपका अदर करंट लाइबिलिटीज, ठीक है, एंड फोर्थ है आपका शॉर्ट टर्म प्रोविजंस। जो आपके, जो आपके short term provision, trade payables और शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स में नहीं आ रहा है वो सब कुछ अदर करंट लाइबिलिटीज में आ जाएगा। समझ में आ रहा है? ठीक है। तो यहाँ पर current maturities of long term debts, interest accrued but not due on borrowings, ठीक है, interest accrued on and due on borrowings, तो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट में आपको बताया था जो इंटरेस्ट ड्यू हो गया है, ठीक है, लेकिन हमने अभी तक पे नहीं किया, जो भी आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस ड्यू हो गए हैं पे नहीं किए, वो सब यहीं आ जाएंगे। शेयर एप्लीकेशन मनी याद है जो मैंने बताया था, जो रिफंडेबल पैसा है, जो एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गए हैं, जो जिसको हम अलॉटमेंट नहीं करने वाले, तो शेयर एप्लीकेशन मनी आपका रिफंडेबल आ जाएगा। कॉल्स इन एडवांस जो आपको रिसीव हो गया, एडवांस में पैसा रिसीव हो गया है, ठीक है, अभी आपने कॉल किया नहीं है पैसा, वो सब कुछ आपका कहाँ आ जाएगा, अदर करेंट लाइबिलिटीज़ में। क्लियर हो गया? ठीक है, बढ़े आगे। Illustration 9, under which heads are the following items shown in the balance sheet of a company as per schedule 3। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है ये वाला इलस्ट्रेशन, तो इसको आप कर लो स्टार मार्क, क्योंकि इसमें थोड़ी चीज़ें हट कर दी हुई हैं, ध्यान से देखना। फोरफीटेड शेयर्स अकाउंट, कुछ याद आ रहा है? शेयर्स चैप्टर पढ़ा था, नहीं आ रहा तो एक बार जाके खुद जाके ढूंढो तो आपको ये कॉन्सेप्ट मिलेगा। जो शेयर्स फोरफीटेड, फोरफीट हो चुके हैं, ठीक है, तो फोरफीटेड शेयर्स अकाउंट को कहाँ दिखाते थे हम? मैंने आपको प्रेजेंटेशन भी बताया था। शेयर कैपिटल में हम क्या करते थे, सब्सक्राइब्ड कैपिटल में ऐड करते थे। तो forfeited share account is added to subscribed capital in the notes to accounts on share capital. समझ में आया? तो फोरफीटेड शेयर्स को हम सब्सक्राइब्ड कैपिटल में, दैट इज शेयर कैपिटल में ऐड करेंगे। प्रपोज्ड डिविडेंड, तो आपने डिविडेंड अभी प्रपोज किया है, ठीक है, अभी डिविडेंड दिया नहीं है, डिक्लेयर नहीं किया है, तो अभी सिर्फ लाइबिलिटी होने की संभावना है, अभी लाइबिलिटी बनी नहीं है। तो इसीलिए जिस भी लाइबिलिटी अभी जो एग्जैक्ट आपकी लाइबिलिटी नहीं बनी है, होने की संभावना है, बनने की संभावना है, उसको हम कहाँ दिखाते हैं? आपको याद है मैंने बताया था बैलेंस शीट के चरणों में कौन होता है, कंटिंजेंट लाइबिलिटी।
ठीक है, तो कंटिंजेंट लायबिलिटी होगी, मतलब अभी बनी नहीं है लायबिलिटी लेकिन बन सकती है। ठीक है, तो इसीलिए इसको हम कंटिंजेंट लायबिलिटी दिखाएंगे, लेकिन बैलेंस शीट में कहीं पर भी नहीं होगी ये, इसको हम नोट्स टू Accounts में दिखाएंगे कि ये प्रपोज डिविडेंड, इतना डिविडेंड प्रपोज किया था जो हमारी कंटिंजेंट लायबिलिटी है। तो propose dividend is shown as contingent liability in the notes to accounts. तो ना ही पीएनएल ना ही बैलेंस शीट का पार्ट बनेगी, नोट्स टू Accounts में बस एक नोट की तरह मेंशन हो जाएगा। समझ में आ गया? ठीक है, चलो नेक्स्ट, अनक्लेम्ड डिविडेंड। ठीक है, तो ऐसा डिविडेंड जो क्लेम नहीं हुआ है, तो अभी पे तो करना है, हमारी लायबिलिटी तो है, पे तो करना है, तो अब ये किस में आ जाएगा? ये आपका जो जिसका कुछ नहीं समझ में आ रहा, अदर करंट लायबिलिटीज। तो अनक्लेम्ड डिविडेंड को हम अदर करंट लायबिलिटीज में दिखा देंगे, इक्विटी एंड लायबिलिटीज वाले पार्ट में, बैलेंस शीट में। ठीक है, then arrears of fixed cumulative dividend. ठीक है, तो अरियर्स आउटस्टैंडिंग मतलब बेसिकली जो आपका डिविडेंड अक्यूमुलेट होता जा रहा है उसका अरियर्स आप कहाँ दिखाओगे, वो भी आपका कंटिंजेंट लायबिलिटी की तरह ही दिखाओगे नोट्स टू Accounts में। तो ये चीज़ याद रख लो, दो चीज़ें यहाँ पे आपने सीखी, क्या प्रपोज्ड डिविडेंड, ये आपकी लायबिलिटी अभी बनी नहीं है, arrears of fixed cumulative dividend ये भी आपका कंटिंजेंट लायबिलिटी है। ठीक है, तो ये दोनों आपकी क्या हो जाएंगी, कंटिंजेंट लायबिलिटी। अनक्लेम्ड डिविडेंड, आपने डिविडेंड डिक्लेयर कर दिया है बट सामने वाले ने अभी वो क्लेम नहीं किया है, ठीक है, तो इसलिए वो आपकी अदर करंट लायबिलिटी में दिखता रहेगा। एंड फोरफीटेड शेयर्स अकाउंट आपका कहाँ चला जाएगा, सब्सक्राइब्ड कैपिटल में। तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट इलस्ट्रेशन था, इसमें थोड़े हट की चीज़ें थी, थोड़ी डिफरेंट चीज़ें थी जिसमें आप कंफ्यूज हो सकते हो या जो आपको डिफिकल्ट लग सकती हैं। तो इसको एक बार जल्दी से देख लो, यहाँ तक कोई डाउट हो तो पूछ लो। नेक्स्ट इलस्ट्रेशन है illustration 10, under which main head and sub head of equity and liabilities are the following items shown in a company's balance sheet as per schedule 3। तो बेसिकली आपको क्या बोला गया अभी, सिर्फ आप, सिर्फ और सिर्फ आपको बैलेंस शीट का इक्विटी एंड लायबिलिटी वाले पार्ट पे फोकस करना है। ठीक है, अभी असेट्स वाली साइड पे नहीं जाना। हमें जो यहाँ पर इक्विटी एंड लायबिलिटीज का जो हेड था, ठीक है, हमारा जो मेन मेन हेड था, उसमें आपका क्या क्या यहाँ पे आइटम्स दिए हुए हैं, वो कौन से मेन हेड में और कौन से सब हेड में आएंगे वो हमें बताना है। आ रहा है समझ में? तो चलो यहाँ पर सबसे पहले आते हैं, देखते हैं डिबेंचर्स। तो अब बैलेंस शीट को इमेजिन करने की कोशिश करो, रेफर नहीं करना है, अपने दिमाग में उसकी इमेजिनेशन बनाओ। डिबेंचर्स को याद करो, डिबेंचर्स क्या होता था, एक तरीके से लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म क्या है, बोरोइंग है। और लॉन्ग टर्म बोरोइंग कहाँ आती है, नॉन करंट लायबिलिटीज में। तो क्लियरली आपका मेन हेड क्या हो जाएगा, नॉन करंट लायबिलिटीज, और उसके अंडर, रुको हम इसको इस तरह से लिखते हैं तो आपको याद रहेगा, पर्पल कलर से हम लिखेंगे non main head non current liability, ठीक है। और किस में आएगा ये नॉन करंट लायबिलिटी में, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स।
ठीक है, तो इस तरह से देखना यही आएगा। नो, देखो नॉन करेंट लाइबिलिटीज में लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, ये हो गया आपका डिबेंचर्स। ठीक है, इसी तरह से पब्लिक डिपॉजिट्स, पब्लिक डिपॉजिट्स भी हमने किसका पार्ट देखा था, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स ही होता है। और नॉन लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स कहाँ आता है, नॉन करेंट लाइबिलिटीज में। तो अगेन पब्लिक डिपॉजिट का आंसर क्या हो जाएगा, main head non current liabilities, sub head long term borrowings. आ रहा है समझ में? Next third, securities premium reserve. तो बस जहां रिजर्व आ गया दिमाग लगाना ही नहीं है इसका, ये कहां पर आएगा, रिजर्व एंड सरप्लस में। ठीक है, तो reserve and surplus, reserve and surplus उसका मेन हेड क्या है याद करने की कोशिश करो। पर्पल से कौन सा लिखा था, शेयर होल्डर्स फंड्स। ठीक है, तो मेन हेड बोला है मतलब पर्पल कलर से जो मैंने आपके हेड्स, चार हेड्स लिखे थे वो आपके आ जाएंगे यहाँ पर। ठीक है, तो शेयर होल्डर फंड में आपका आ जाएगा रिजर्व एंड सरप्लस। ठीक है, तो मेन हेड हो जाएगा share holders funds, sub head हो जाएगा reserves and surplus. Capital reserve same again reserve है, तो share holders funds, reserve and surplus, तो शेयर होल्डर्स फंड्स में आएगा रिजर्व एंड सरप्लस में। ठीक है, देन फोरफीटेड शेयर्स अकाउंट, तो मैंने आपको अभी ये जस्ट थोड़ी देर पहले डिस्कस किया, फोरफीटेड शेयर्स अकाउंट आपका कहाँ पर आएगा, ये आएगा आपका शेयर होल्डर फंड में। ठीक है, लेकिन मेन हेड तो शेयर होल्डर फंड रहेगा, लेकिन ये शेयर कैपिटल में हम सब्सक्राइब्ड कैपिटल में दिखाएंगे by the way of addition. ठीक है, ऐड करके दिखाएंगे, उसका भी प्रेजेंटेशन हम और अच्छे से आपको समझ में आएगा। शेयर्स वाला चैप्टर में हम लोगों ने डिस्कस किया है वो चीज़। Interest accrued and due on debentures, तो जो इंटरेस्ट अक्रू हो गया, ड्यू हो गया है, तो याद करने की कोशिश करो, outstanding expenses, outstanding interest, due, interest accrued कहाँ आता था, अदर करंट लाइबिलिटीज में। और अदर करंट लाइबिलिटीज का मेन हेड क्या था, करंट लाइबिलिटीज, तो क्लियरली क्या हो जाएगा, current liabilities main head, other current liabilities sub head. Bills payable, तो बिल्स पेबल किसका पार्ट होता है, ट्रेड पेबल का। ट्रेड पेबल किसका सब हेड होता है, मेन हेड क्या था, करंट लाइबिलिटीज, तो क्लियरली यहाँ पर करंट लाइबिलिटीज मेन हेड हो जाएगा और सब हेड क्या हो जाएगा, ट्रेड पेबल्स, इसके अंडर आएगा आपका बिल्स पेबल। ठीक है, तो इससे देखो आपको बिल्कुल पूरी बैलेंस शीट रिवाइज होती जा रही है। एडवांसेस रिसीव्ड फ्रॉम कस्टमर्स, तो हमें कस्टमर्स से क्या रिसीव हुए, एडवांस रिसीव हुए। अब एडवांस जो कस्टमर से रिसीव हुए ये हमारे सर पे बोझ है, लेकिन इसको आप कहाँ दिखाओगे, ये करंट लाइबिलिटी है। ठीक है, हमें कस्टमर को सर्विस देना पड़ेगा जल्द से जल्द, तो लाइबिलिटी करंट लाइबिलिटी तो मेन हेड तो करंट लाइबिलिटी हो गया, बट करंट लाइबिलिटी में भी कौन सा वाला, कौन सा वाला सब हेड होगा, जिसका कोई नहीं उसका अदर करंट लाइबिलिटीज। तो क्लियरली यहाँ पर आंसर हो जाएगा sub head other current liabilities. ठीक है, तो करंट लाइबिलिटीज की हेडिंग के अंडर जो अदर करंट लाइबिलिटीज सब हेड है उसमें आप दिखाओगे एडवांसेस रिसीव्ड फ्रॉम कस्टमर्स।
Sundry creditors, again sundry creditors किस में आएगा, करंट लायबिलिटीज मेन हेड में आएगा, और किसका पार्ट बनेगा, सब हेड का, ट्रेड पेबल्स का, ठीक है। तो क्लियरली यहाँ पर भी आपका क्या आंसर हो जाएगा, main head current liabilities, sub head trade payables. Then premium on redemption of debentures, याद करने की कोशिश करो, मैंने आपको क्या बताया था, प्रीमियम अभी डिबेंचर्स को इशू किए हैं उसको हम प्रीमियम पे रिडीम करेंगे कुछ सालों बाद, तो लॉन्ग टर्म है, ये तो समझ में आ गया। लॉन्ग टर्म है तो मतलब non current liability main head होगा। अब non current liability main head है तो उसमें कौन कौन सी चीज़ें हैं, लॉन्ग टर्म बोरोइंग आती है, ठीक है, डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी आता है, ठीक है, अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज आती हैं, तो यहाँ पर क्या, कहाँ पर आ जाएगा ये, नॉन करेंट लाइबिलिटीज में, अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज में आ जाएगा, ठीक है। तो जैसे जो लाइबिलिटीज लॉन्ग टर्म है लेकिन वो डिफर्ड टैक्स लाइबिलिटी में नहीं आ सकता, लॉन्ग टर्म बोरोइंग में नहीं आ सकता, लॉन्ग टर्म प्रोविजन में नहीं आ सकता, तो उसको उठा के कहाँ पर रख देंगे, अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज में रख देंगे। क्लियर हो गया? तो ये था आपका इलस्ट्रेशन। अब आगे बढ़ते हैं अगले इलस्ट्रेशन पे, illustration number 11, under which main heads and sub heads of equity and liabilities part of balance sheet as per schedule 3 of the Companies Act 2013 are the following item shown. तो यहाँ पर भी हमें इक्विटी एंड लायबिलिटीज के पार्ट पर, ठीक है, जो हमारा बैलेंस शीट शेड्यूल 3 का है उसमें इक्विटी एंड लायबिलिटीज वाले पार्ट में ये सारे आपको आइटम्स दिए हैं, आपको बताना है, कैटेगराइज करना है कि कौन सा आइटम कौन से मेन हेड के कौन से सब हेड में आएगा। आया समझ में? तो मेन हेड क्या होगा उस आइटम का और कौन से सब हेड के अंडर आएगा वो आपको दिखाना है, बताना है, ठीक है। सबसे पहला interest accrued and due on secured loan. तो इंटरेस्ट जो भी अक्रू होता है, ड्यू होता है, हमने क्या देखा था, कहाँ आता है, ठीक है। तो बेसिकली ये एक साल के अंदर ही बेसिकली आपका इंटरेस्ट जो अक्रू हो गया या ड्यू हो गया वो आपको पे ऑफ करना है, पेमेंट की लाइबिलिटी है, liability is less than 1 year, तो इसीलिए इसको हम मेन हेड क्या दिखाते हैं, करंट लाइबिलिटीज। अब करंट लाइबिलिटीज में भी जो अलग अलग सब हेड्स हैं उसमें आप देखोगे ये कहीं और फॉल नहीं होगा, तो इसलिए इसको हम कहाँ पर डाल देंगे, अदर करंट लाइबिलिटीज में, ठीक है। तो यहाँ पर हम मेन हेड ले लेंगे करंट लाइबिलिटीज, सब हेड ले लेंगे अदर करंट लाइबिलिटीज, ठीक है, क्लियर हो गया। अब सेकंड वाला क्या है, interest accrued but not due on unsecured loan. अब चाहे सिक्योर्ड लोन हो अनसिक्योर्ड लोन हो, किसी भी प्रकार की बोरोइंग हो, ठीक है, उसको लेके आपको कंफ्यूज नहीं होना है। हाँ, लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात जो है सीखनी है कि इंटरेस्ट अक्रू तो हो गया है लेकिन ड्यू नहीं हुआ है, इसका मतलब क्या है, ठीक है। इसका मतलब बेसिकली कुछ भी नहीं है, बड़ा सिंपल सा है। जैसे ये समझो ये पूरा एक अकाउंटिंग ईयर है, ठीक है। अब मेरा हर छः महीने में इंटरेस्ट ड्यू होता है, ठीक है। तो यहाँ पर समझ लो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर में मेरा इंटरेस्ट ड्यू होता है, या चलो इसको मैं मान लेती हूँ जून और दिसंबर में ड्यू होता है, ठीक है, ऐसा मान लेते हैं। जून आपको इंटरेस्ट को दो बार पे करना है, जून में और दिसंबर में, ठीक है। ये हो गया आपका फर्स्ट अप्रैल, इतना समझ में आया, इतना क्लियर हुआ? तो आपने क्या किया, और ये हो गया आपका थर्टी फर्स्ट मार्च। अब क्या हुआ कि आप लोगों का इस साल का तो ठीक था, इस साल का आपने जून में पे कर दिया, दिसंबर में पे कर दिया, ठीक है। अब इसके बाद दिसंबर के बाद से नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट जो आएगी, ठीक है, नेक्स्ट इंस्टॉलमेंट इसको हम दूसरे कलर से लिख लेते हैं, अब वो अगले जून में आएगी। जैसे अगर मैं मान लूँ कि फर्स्ट अप्रैल 2020 था, ये थर्टी फर्स्ट मार्च 2021, ये आपका एक फाइनेंशियल ईयर हो गया। अब नेक्स्ट जो आएगी मेरी इंस्टॉलमेंट इसके बाद दिसंबर के बाद वापस जून में ही आएगी, ठीक है। तो ये होगा जून 2021, समझ में आ रहा है। लेकिन इसके पहले मेरा थर्टी फर्स्ट मार्च 2021 पड़ रहा है, जहां पे मैं बुक्स क्लोज करूंगी। आ रहा है समझ में? तो अब यहां पर क्या हुआ है, ध्यान से सुनो, इंटरेस्ट ड्यू होगा जून 2021 में, ठीक है। तो इंटरेस्ट ड्यू आपका होगा इस बोरोइंग पे जून 2021 में, ये मैं एग्जांपल दे रही हूँ। लेकिन यहाँ पर आप जब थर्टी फर्स्ट मार्च में बुक्स क्लोज करोगे, तो क्योंकि हम अकाउंटिंग करते समय हमने क्लास 11 में बहुत डिटेल में पढ़ा है, अक्रूअल कॉन्सेप्ट फॉलो करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपको लग रहा है कि भाई हमारा इतना इंटरेस्ट तो ऑलरेडी बन ही चुका है, अक्रू हो चुका है, कितना, जनवरी, फेब, मार्च, तीन महीने का इंटरेस्ट अक्रू हो चुका है, अभी ड्यू नहीं हुआ है, ड्यू तो सीधे जून में होगा, लेकिन इतना अक्रू तो हो चुका है ना, तीन महीने तो बीत चुके हैं, तीन महीने का इंटरेस्ट का मीटर घूम चुका है। आ रहा है समझ में? तो इसको हम क्या करेंगे, इसको हम बुक्स में दिखाएंगे एज इंटरेस्ट अक्रूड। लेकिन क्या ये ड्यू हुआ है? अभी ड्यू नहीं हुआ है, ड्यू तो जून में होगा, तो interest accrued but not due है। आया समझ में? तो ये इंटरेस्ट अक्रूड एंड ड्यू मतलब समझ में आ गया, और interest accrued but not due का मतलब समझ में आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर जब ये जैन फेब मार्च तीन महीने का इंटरेस्ट अक्रू हो जाएगा, इसको भी हम अक्रूअल बेसिस पे बुक्स में दिखाएंगे, लेकिन ये ड्यू अभी नहीं हुआ, ड्यू, ड्यू जून में होगा अगले फाइनेंशियल ईयर में, ठीक है, समझ में आ गया। इसको भी ये जो तीन महीने का इंटरेस्ट अक्रू हुआ है, इसको जिसको हमने बुक्स में दिखा दिया है, ठीक है, ये भी एक तरीके से क्या है, लाइबिलिटी है, ठीक है। जो इवेंचुअली आपका इंटरेस्ट ड्यू होगा तब आपको ये लाइबिलिटी पे करनी पड़ेगी, समझ में आ रहा है। तो इसको भी, ये भी आपके अगेन अगले एक साल के अंदर अंदर ये वाला जो इंटरेस्ट अक्रू किया है ये आपको पे करने की लाइबिलिटी रहेगी। तो अगेन ये कौन सा हो जाएगा, करंट लाइबिलिटी, और करंट लाइबिलिटी में और किसी हेड में नहीं आएगा, वही अदर करंट लाइबिलिटीज में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है, इंटरेस्ट अक्रू होना इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्ट अक्रूड एंड ड्यू हो या interest accrued but not due हो, ठीक है, दोनों ही केसेस में आपका मेन हेड करंट लाइबिलिटीज ही रहेगा, क्योंकि विद इन वन ईयर वो आपको लाइबिलिटी रिपे करनी होगी, एंड सब हेड आपका अदर करंट लाइबिलिटीज रहेगा, ठीक है। यहाँ तक कहानी क्लियर हो गई। चलो नेक्स्ट, डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व, तो दिमाग ही नहीं लगाना है, रिजर्व वर्ड आ गया, ठीक है, तो यहाँ क्लियरली कहाँ पे आ जाएगा, ये रिजर्व्स एंड सरप्लस में आएगा। तो रिजर्व्स एंड सरप्लस सब हेड होगा, मेन हेड क्या होगा, शेयर होल्डर्स फंड। तो शेयर होल्डर्स फंड के अंडर रिजर्व एंड सरप्लस में आ जाएगा। अगेन कैपिटल रिडेम्पशन रिजर्व, ठीक है, तो फिर रिजर्व आ गया, तो ये आपका शेयर होल्डर्स फंड्स में रिजर्व्स एंड सरप्लस के अंडर आ जाएगा। ठीक है, next advances from customers, long term बोल दिया है उन्होंने। अब क्लियरली जब उन्होंने खुद ही ने लॉन्ग टर्म बोल दिया है, मतलब एक साल के, एक साल से ज़्यादा के लिए हमें ये एडवांस मिल गया है बेसिकली, तो क्या होगा, लॉन्ग टर्म है तो लॉन्ग टर्म मतलब नॉन करेंट लाइबिलिटी है, मेन हेड तो पता चल गया। अब नॉन करेंट लाइबिलिटी में भी देखो बहुत सारी चीज़ें थी, क्या क्या था, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, तो क्या है लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में आएगा, नहीं। डिफर्ड टैक्स लाइबिलिटी में नहीं आएगा। Other long term borrowings, other long term liabilities sorry, ठीक है, तो अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज में डेफिनेटली ये आ सकता है, क्योंकि जिसका कोई नहीं उसका अदर लॉन्ग टर्म हो जाएगा। ठीक है, तो non current liabilities main head होगा और अदर लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज आपका सब हेड हो जाएगा। क्लियर हो गया इतना। एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड पेबल, तो ये भी एम्प्लॉयज का जो प्रोविडेंट फंड, एम्प्लॉयज का जो बेसिकली एम्प्लॉयर क्या करता है, अपने जेब से भी कुछ अमाउंट कंट्रीब्यूट करता जाता है एम्प्लॉयज के पीएफ में, प्रोविडेंट फंड में, तो ये भी क्या है, कंपनी के लिए लाइबिलिटी है। ठीक है, जो उसको विद इन वन ईयर पे करनी होगी, तो क्लियरली ये करंट लाइबिलिटी ही आएगी। ठीक है, तो मेन हेड तो आपका करंट लाइबिलिटी आ जाएगा। अब क्योंकि करंट लाइबिलिटीज के सब हेड्स में ये कहीं और फॉल नहीं होगा, तो इसको कहाँ उठा के हम रख देंगे, अदर करंट लाइबिलिटीज में। समझ में आ गया? तो ये था आपका इलस्ट्रेशन नंबर 11। इसमें मेजरली बस आपको ये देखना था कि इंटरेस्ट अक्रू होना इंपॉर्टेंट है। ठीक है, वो ड्यू हुआ है नहीं ड्यू हुआ है उससे मतलब नहीं है। अगर इंटरेस्ट अक्रूड है तो फिर क्लियरली वो कहाँ पर आ जाएगा आपका करंट लाइबिलिटीज में, अदर करंट लाइबिलिटीज के अंडर। ठीक है, क्लियर है? बढ़े आगे, चलो next illustration, illustration 12। Give major heads under which of the following items will be shown in a company's balance sheet as per Schedule 3 Part 1 of Companies Act. तो यहाँ पे भी अगेन आपको मेजर हेड्स बताना है कि कौन सा आइटम कहाँ पे फॉल होने वाला है। अब ट्रेड पेबल्स है, ठीक है, तो ट्रेड पेबल्स क्लियरली कहाँ आता है, अभी देखो कुछ उन्होंने बोला नहीं है, ऑपरेटिंग साइकिल से रिलेटेड कुछ भी नहीं बोला है, तो फिर हमें दिमाग नहीं लगाना है, ये 1 ईयर के अंदर ही हमको रीपे करना होगा, ये हम अज्यूम करके चलेंगे। तो क्लियरली यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये आपका करंट लाइबिलिटीज में आ जाएगा, किसके अंडर, ट्रेड पेबल्स के अंडर। ठीक है, तो मेजर हेड हो जाएगा करंट लाइबिलिटी, सब हेड हो जाएगा ट्रेड पेबल्स। बैलेंस शीट का फॉर्मेट और पीएनएल का फॉर्मेट एज पर शेड्यूल 3 अपने दिमाग में बिल्कुल छाप लो। ठीक है, तो आपको ये सारे क्वेश्चंस बहुत ईजी लगेंगे। Provision for tax, provision for tax within 1 year repay करने की लाइबिलिटी होती है, आएगा करंट लाइबिलिटी में। अब करंट लाइबिलिटी में क्या क्या हेड्स होते हैं, ध्यान दो। करंट लाइबिलिटी से पहला होता है शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स, ठीक है, एस।
फिर कौन सा होता है आपका ट्रेड पेबल्स, ठीक है। फिर होता है अदर करंट लाइबिलिटीज, ठीक है, उसमें भी नहीं। डी यस प्रोविजन है तो शॉर्ट टर्म प्रोविजन, ठीक है। तो क्लियरली तो यहाँ पर ये शॉर्ट टर्म प्रोविजन में आ जाएगा, तो करंट लाइबिलिटीज मेजर हेड हो जाएगा, सब हेड हो जाएगा शॉर्ट टर्म प्रोविजंस, ठीक है, समझ में आ गया। नेक्स्ट सरप्लस, अब सरप्लस बात कर दी तो दिमाग लगाना ही नहीं है, सीधे रिजर्व एंड सरप्लस में आएगा, ठीक है। तो surplus that is balance in statement of profit and loss, debit balance, debit balance, debit balance मतलब क्या है, लॉस है। आया समझ में? प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस आ रहा है मतलब क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। तो क्लियरली लॉस को क्या करोगे आप, माइनस करोगे रिजर्व एंड सरप्लस में से, ठीक है। तो share holders funds main head होगा, उसके अंडर रिजर्व एंड सरप्लस में आप इसको माइनस करोगे एज नेगेटिव अमाउंट, ठीक है। तो क्लियरली मेजर हेड हो गया share holders funds, sub head हो गया reserve and surplus as negative amount. Next again surplus that is balance in statement of profit and loss credit balance, तो आपका डेफिनेटली नेट प्रॉफिट आया था, आया समझ में? तो अब क्या करोगे, सेम वही शेयर होल्डर्स फंड में रिजर्व एंड सरप्लस के अंडर इसको आप ऐड कर दोगे, ठीक है। तो यहाँ पर ही आ जाएगा share holders funds reserve and surplus में। क्लियर हो गया इतना? नेक्स्ट प्रपोज्ड डिविडेंड, ठीक है। तो मैं आपको बता चुकी हूँ कि डिविडेंड प्रपोज किया है अभी, ठीक है, अभी एग्जैक्टली डिक्लेयर नहीं किया है कि इतना डिविडेंड हम आपको दे रहे हैं, अभी लाइबिलिटी जनरेट नहीं हुई है, बट ये लाइबिलिटी हो सकती है, बन सकती है, अभी बनी नहीं है, तो इसीलिए इसको हम बैलेंस शीट में नहीं दिखाएंगे, इसको हम कंटिंजेंट लाइबिलिटी के रूप में कहाँ दिखा देंगे, नोट्स टू Accounts में, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, प्रपोज डिविडेंड कंटिंजेंट लाइबिलिटी हो जाएगा। तो propose dividend is a contingent liability and is shown in the notes to accounts, ठीक है। अनकॉल्ड लाइबिलिटी ऑन शेयर्स, इसका मतलब पहले जल्दी से समझ लो, बहुत ईजी है, कुछ भी नहीं है। यहाँ पर उल्टा है, हमने किसी कंपनी में शेयर्स इन्वेस्ट किए, जैसे मेरी कंपनी है ए कंपनी, ठीक है, और मैंने जेड कंपनी में शेयर्स, जेड कंपनी में पैसा दिया और उसके शेयर्स खरीद लिए, ठीक है। तो मेरे लिए क्या हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया। अब जेड कंपनी के लिए मैं क्या हो गई, जेड कंपनी के लिए ए कंपनी क्या हो गई, शेयर होल्डर हो गई। समझ में आ रहा है? तो अब यहाँ पर जब जेड कंपनी क्या कर रही है, दस रुपए का एक शेयर है, सपोज मैं एक ही शेयर खरीदा ए कंपनी ने, तो दस रुपए के शेयर में से एप्लीकेशन का पैसा दे दिया, ठीक है, अलॉटमेंट का पैसा हमने अलॉटमेंट का भी पैसा दे दिया और हमें शेयर्स अलॉट हो गए। अब ये जो फाइनल कॉल का पैसा है दो रुपए, ठीक है, ये बेसिकली क्या है, ये ए कंपनी के लिए क्या हो जाएगा, ये अनकॉल्ड लायबिलिटी ऑन शेयर्स हो जाएगा। मतलब किसी भी कंपनी जिसमें इन्वेस्ट किया हुआ है वो कंपनी ने अभी कॉल नहीं किया है पैसा, ठीक है, उसके कुछ कॉल्स ड्यू हैं जो कॉल बुलवा सकती है वो पैसा, ठीक है। तो दो रुपए अभी तक बुलवाए नहीं है जेड कंपनी ने ए से, ठीक है, मेरी कंपनी से अभी दो रुपए बुलवाए नहीं है जेड कंपनी ने, तो जैसे ही जेड कंपनी कॉल करेगी तो ये मेरा एक्चुअली लाइबिलिटी बन जाएगा, बट अभी ये लाइबिलिटी क्या है, नहीं बना है, समझ में आ रहा है? ये सिर्फ एक कमिटमेंट है जो ए कंपनी देगी किसको, जेड को, जब जेड कंपनी ये कॉल करेगी, this is a commitment on capital. तो क्लियरली इसको भी हम कहाँ दिखा देंगे, इसको भी हम दिखा देंगे नोट्स टू Accounts में, क्योंकि अभी एक्चुअली लाइबिलिटी नहीं बनी है, इसलिए हम इसको इक्विटी एंड लाइबिलिटीज में नहीं दिखाएंगे। कॉन्सेप्ट समझ में आया? ठीक है, तो यहाँ पर उल्टा हो रहा है कि मैंने किसी कंपनी में इन्वेस्ट किया है, उसके शेयर्स में इन्वेस्ट किया है, अभी वो शेयर का उन्होंने कोई जो कॉल अमाउंट है वो बुलवाया नहीं है, ठीक है, तो अब वो मेरे लिए वो अमाउंट क्या है, अनकॉल्ड लाइबिलिटी है अभी, क्योंकि सामने वाला जैसे ही बुलवाएगा वो कॉल करेगा, ठीक है, तो ये अनकॉल्ड नहीं रह जाएगा, अभी वो लाइबिलिटी अनकॉल्ड है, ठीक है, जैसे सामने वाले बुलाएगा तो फिर मुझे वो पैसा देना पड़ेगा, वो मेरी लाइबिलिटी बन जाएगी, वो मेरा कमिटमेंट है, ठीक है। तो क्लियरली ये क्या हो जाएगा, uncalled liability on shares is a capital commitment, ठीक है। तो सामने वाले की कंपनी में कैपिटल आप दे रहे हो, बेसिकली शेयर कैपिटल का पार्ट बनने वाले हो, उसके अगेंस्ट कमिटमेंट है and is shown in the notes to account, जिसको इस तरह से समझ लो, ठीक है। बहुत डीप में नहीं जा रहे हैं, बस ये आपका बेसिक कॉन्सेप्ट है इसका, तो इतना आप समझ लो। ये हो गया आपका इलस्ट्रेशन 12 भी कंप्लीट, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़े हटके जो चीज़ें थी वो थी प्रपोज डिविडेंड और अनकॉल्ड लाइबिलिटी ऑन शेयर्स, बाकी तो सब बहुत सिंपल थे। तो देख लो जल्दी से, इसमें कोई डाउट हो तो पूछ लो। चलिए, तो हम लोगों ने आज इलस्ट्रेशन 1 से लेके इलस्ट्रेशन 12 तक सारे इलस्ट्रेशंस डिटेल में क्लास में डिस्कस कर लिए, जो बेस्ड थे इक्विटी एंड लायबिलिटी वाले पार्ट पे बैलेंस शीट के, ठीक है। तो आई होप ये एक पार्ट बैलेंस शीट का आपको अच्छे से क्लियर हो गया है। अब आने वाले अगले लेक्चर में हम असेट साइड वाले पार्ट से रिलेटेड इलस्ट्रेशंस डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही। आई होप सब कुछ अच्छे से समझ में आया है। फिर भी कोई डाउट हो, दिक्कत हो, परेशानी हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। इसी के साथ एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कि आपको class 12th, सिर्फ class 12th नहीं, सारे ही क्लासेस के सारे सब्जेक्ट्स के, ठीक है, आपको बहुत ही डिटेल्ड लेक्चर्स, 100% सिलेबस के लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे यूट्यूब की प्लेलिस्ट में। हमारे चैनल पे आप यूट्यूब पे जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, या आप वेबसाइट या ऐप के माध्यम से भी इन लेक्चर्स को देख सकते हैं, ठीक है, जो आपको मिलने वाले हैं 100% फ्री विदाउट एनी चार्ज। तो आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलते हैं ब्रेक के बाद। देखते रहिए Magnet Brains, stay tuned, good bye.